बिवादों के बीच तगड़े सुरक्षा इंतिजामों के साथ देश के लोकप्रिय कथा व्यास बागिश्वर धाम के पीठा धीश्वर पंडित धीरेंद कृष्ण शास्त्री द्वारा बिहार के पटना छेत्र में स्थित नौवत पुर में 13-17 मई तक हनुमन्त कथा का पागिश्वर बाबा की यह कथा देश भर में चर्चा का विशय बनी हुई है क्योंकि उनकी कथा के पहले बिहार के बनमंत्री तेश प्रताप ने उन्हें चुनोती दी थी इसी चुनोती के बाद यह कथा सुर्ख्यों में आ गई अब कथा को लेकर बिहार का जन्मानस पूले हुए हैं बिहार सरकार ने भी इस मामले को गंभीरता से लेते हुए बागिश्वर धाम के पीठा धीश्वर की सुरक्षा बढ़ा दी है बिहार में आयुजन को लेकर चप्पे चप्पे पर सुरक्षा के तगड़े इंतजाम किये गए हैं कथा इस तल पर आठ ड्र सकर्मी इस कथा की सुरक्षा में लगाए गए हैं इतना ही नहीं पुलिस मुख्याले ने विशेस तोर पर अलेट जारी किया है एडी जी पुलिस जीतेंदर सिंग गंगवार ने पुलिस और प्रशासन को तमाम सुरक्षा इंतजामों को पुखता रखने के निर्देश भी गए हैं तो वहीं बाहनों की पार्किंग के लिए भी लगबख 301 चेत्र में इंतजाम किया गया है कथा स्थल के तीन तरफ 3000 सेवादारों की तैनाती की गई है यहां 1500 सेवादार सिर्फ पार्किंग ब्यवस्था में लगाए गये हैं उमीद है कि यहां प्रती दिन 2-3 करके तीन कंपनी फोर्स बिहार सरकार के माध्यम से आ गया है और हमारे कम से कम 3000 से उपर वोलेंटियर है जो काम करेंगे चुकि लाखों की संख्या में भक्त गनाएंगे और तो भक्त गनाएंगे तो उनके लिए वाहन पार्किंग की विवस्था तीन तरफ की गई है एक प अब पन डाल के पीछे किया गया है सोवेकर में और एक पन डाल के बाया साइड में भी 100 अकर का हम लोग 300 में पार्किंग की व्यवस्था किये हैं कि किसी को कोई कर्ष्ट नहों और उसके बावजूद बहुत सारे लोग ट्रें से आते हैं बस से आते हैं तो हमारा एम्स किया है पार्किंग में कम से कम 300 काम करेंगे क्योंकि बहुत बड़े पैमाने पर लोग आ रहे हैं तो पार्किंग के बहुत बड़ा इसू भी है और उसके साथ हम लोग आगे आप देखेंगे तो हम लोग 5 पंडाल सिर्फ मेडिकल ट्रीटमेंट के लिए लगा है कि गर्मी का दीन है किसी को डिहाइडेशन हो गया या किसी तरह की चिकित्सी वेवस्था की जरूरत है तो उसके लिए हम 40 डॉक्टरों का टीम है 200 उनके साथ 12 मेडिकल स्टाफ है उनके लिए किया गया है चौंकी तो दस चौंकी के आसपास बनाया गया है दस जगह बेरिकेटिंग किय आगया है और सुरक्षा के द्रिष्टिकों से पुलिस और पब्लिक हमारा जो एरिया के जो लोग है लोकल लोग एक दूसरे को सहयोग करके आगे बढ़ रहे हैं वह सब उन लोगों को हम लोग नोटिस नहीं लेते हैं अब माले जे कोई किसी का मर्जी है प्रजात तंत्र ह कोई भी कुछ भी बोल देता है तो बोलने से क्या फरक परता है उसाब कोई नोटिस लेने की जरूरत नहीं है और नहीं लोग नहीं